हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं deepti gupta आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप सभी के अपने चैनल deeps learning hub पर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं 10 से 12 मिनट की एक एक वीडियो डालती हूँ। वो वीडियो इंग्लिश की भी हो सकती है, सीडीपी के क्वेश्चंस की भी हो सकती है, जीएस के क्वेश्चंस की भी हो सकती है। इसी तरह मैं आज भी आपके लिए कुछ क्वेश्चंस लेके आई हूँ। मिक्सअप क्वेश्चंस हैं, जीएस के हैं, ठीक है, जो आपके एग्जाम में डायरेक्टली हेल्प करने वाले हैं, ठीक है। और आप सभी इन क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़िएगा। मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेती हूँ, सिर्फ 10 से 12 मिनट के अंदर अंदर एक अच्छा कंटेंट और एक अच्छी वाइब्स आपको देके चली जाती हूँ। तो अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो अप्रिसिएट कीजिए, शेयर कीजिए, कीप लविंग, कीप शेयरिंग, जिससे कि मुझे भी मोटिवेशन मिल मिल सके और मैं आगे चीज़ों को और अच्छा कर सकूँ। बेसिकली आप सभी को पता है कि किसी भी काम को करने के लिए इंट्रिंसिक मोटिवेशन ही हमारा काम करता है, ठीक है। लेकिन उसका रिस्पॉन्स अगर आप लोग मुझे पॉजिटिवली देते हैं तो उस काम को करने में दोगुना मज़ा आने लगता है, ठीक है। और जो भी आपको नेगेटिव चीज़ें लगती भी हैं वीडियो में, आप सभी उसको कमेंट कीजिए, मैं उसको सुधारने की पूरी कोशिश करूँगी। आप सभी को पता है कि मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ मोटिवेशनल कोट के साथ शुरू करती हूँ, है ना। लेकिन आज मैं कुछ बात आपको बताना चाहती हूँ जो ज़िंदगी से रिलेटेड है, जो लाइफ से रिलेटेड है, उसे समझिएगा, उसे अपने जीवन में ज़रूर उतारिएगा। दोस्तों, एक बहुत अच्छी बात मैंने पढ़ी थी कि इत्र से महकाना कपड़ों को कोई बड़ी बात नहीं होती है, लेकिन मज़ा तो तब आता है जब खुशबू आपके किरदार से आती है। दोस्तों, पैसे होंगे तो इत्र लेना कोई बड़ी बात नहीं है, किसी के लिए भी बड़ी बात नहीं है आजकल, लेकिन अगर आपकी पर्सनैलिटी से, आपके किरदार से ही वो खुशबू नहीं आ रही है तो फिर किस बात का मज़ा। मेरे ख्याल से ज़िंदगी में कभी भी किसी से दबके नहीं रहना चाहिए। अगर आपको बेसिकली किसी से कोई भी प्रॉब्लम है, कुछ भी प्रॉब्लम है, तो उसका डट के सामना करो, चाहे वो प्रॉब्लम कैसी भी हो। किसी के साथ कभी बुरा मत करो, लेकिन अगर आपके साथ कोई बुरा कर रहा है तो फिर उसे छोड़ो भी मत। सीधी सी बात है, सीधा सा फंडा है। ऑब्वियसली देखिए, जो पेड़ सीधे खड़े होते हैं सबसे पहले उन्हीं को काटा जाता है, इसलिए इस बात को गहराई से समझिए, ढंग से समझिए। मैं वीडियो शुरू करने से पहले दो मिनट आपके साथ ऐसी बात करती हूँ और उसके बाद सीधा क्वेश्चंस पे मूव करती हूँ। और क्वेश्चंस पे मूव करने के पहले मैं आप सभी को बता दूँ कि सेशन अगर आप सभी को पसंद आता है तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अच्छा या बुरा जो भी क्वालिटी आपको वीडियो में लगती है उसको कमेंट कीजिए। इसी के साथ मूव करेंगे हम लोग क्वेश्चंस की ओर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपका कि विक्रम भाई विक्रम भाई साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर स्थित है, या फिर विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ पर स्थित है। त्रिवेंद्रपुरम, एक्चुअली ये तिरुवनंतपुरम है, तिरुवनंतपुरम, ठीक है, तिरुवनंतपुरम या फिर बेंगलोर या फिर ट्रॉम्बे या फिर श्रीहरिकोटा। दोस्तों आप सभी को इसका आंसर पता होना चाहिए। इसका आंसर है आपका तिरुवनंतपुरम। ठीक है, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर हमारा तिरुवनंतपुरम में स्थित है। लेकिन इसका एक डी नंबर ऑप्शन मुझे बहुत पसंद आया था। इसमें क्या है कि श्रीहरिकोटा, श्रीहरिकोटा से रिलेटेड आपको एक चीज़ बताती हूँ कि जो हमारा मंगलयान था वो यहीं से लॉन्च किया गया था और श्रीहरिकोटा में आपका सतीश धवन स्पेस सेंटर स्थित है। आई होप आप सभी को क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू में आपसे पूछा है कि गारो हिल्स कहाँ पर पाई जाती हैं। Option number A Arunachal Pradesh या नागालैंड या फिर मणिपुर या फिर मेघालय। देखिए दोस्तों, आपसे मतलब गारो हिल्स के बारे में पूछा है, लेकिन इसके साथ दो और नाम जुड़ के कई बार पूछे जाते हैं, गारो, खासी, जयंतियाँ, ये तीनों पहाड़ियों के नाम हैं और ये कहाँ पाई जाती हैं, तो ये मेघालय राज्य में पाई जाती हैं। ठीक है, इसका सीधा सा आंसर डी है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, question number three. Question number three actually numbering गड़बड़ हो गई है, उसमें कोई ऐसे इशू की बात नहीं है, थोड़ा सा कॉपरेट कीजिए। निम्नलिखित में से किस नदी को जीवित व्यक्ति का दर्जा प्राप्त है? ऑप्शन आपके हैं गंगा, कावेरी, ब्रह्मपुत्र या फिर सरस्वती। देखिए क्वेश्चंस थोड़े से मतलब नए हैं, आप सभी इनको ऐसे पढ़िएगा, बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, मे भी आपको डायरेक्टली क्वेश्चन में, डायरेक्टली एग्जाम में आपको मिल जाए। ठीक है, तो किस नदी को जीवित व्यक्ति का दर्जा प्राप्त है, तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, गंगा नदी को हमारे जीवित व्यक्ति का दर्जा प्राप्त है। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव में आपसे पूछा है कि मेघदूत क्या है। ठीक है, अब इससे रिलेटेड चीज़ है कि चंपू काव्य है या फिर गीति काव्य या फिर महाकाव्य या फिर इनमें से कोई नहीं या फिर नन ऑफ दीज. चलिए दोस्तों बताइए, आप सभी गेस कीजिए इस चीज़ को कि मेघदूत क्या है। आई होप आप सभी इसको बता पा रहे होंगे कि मेघदूत जो है हमारा वो क्या है, गीति काव्य है। ठीक है, अब मैं आपको बताती हूँ कि मेघदूत किसने लिखा था। तो मेघदूत हमारे कालिदास जी ने लिखा था। ठीक है, मेघदूत रिटन बाई कालिदास। ठीक है, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव की। फाइव में आपसे पूछा है कि मुद्रा राक्षस किसकी रचना है। ऑप्शन है आपके कालिदास, विशाखदत्त या फिर बाणभट्ट या फिर नन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। बताइए मुद्रा राक्षस कि, किसकी रचना है। ये वन लाइनर क्वेश्चन है, इनमें कुछ समझाने वाली बात नहीं है ऐसी, लेकिन ठीक है, जिनमें समझाने वाली बात है मैं आप, मैं आपको उन सभी क्वेश्चंस को समझाते हुए चल रही हूँ। मुद्रा राक्षस जो है हमारी वो विशाख दत्त की रचना है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स की। सिक्स में आपसे पूछता है कि संगम साहित्य किस क्षेत्र का साहित्य है। ऑप्शन है आपके महाराष्ट्र, तमिलनाडु या फिर केरल या फिर कर्नाटक।
संगम साहित्य से आपसे रिलेटेड क्वेश्चन आया है, संगम साहित्य किस क्षेत्र का साहित्य है? देखिए संगम साहित्य क्या है, एक्चुअली प्राचीन जो साहित्य हुआ करते थे वो तमिल भाषा में लिखे गए थे, जिन्हें हम संगम साहित्य कहते हैं। और ये कहाँ पे पाए, किस क्षेत्र के हैं? तमिलनाडु का है, ठीक है। इसलिए आपको सेवेंथ का ऑप्शन, सॉरी सिक्स का आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, question number seven. Question number seven है कि हाल ही में चर्चा में आया या आए K I C nine eight three two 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 seven क्या है, ठीक है। क्वेश्चन थोड़ा अटपटा सा नजर आ रहा होगा, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए मैंने इसको इस वीडियो में लाया हुआ है कि अंतरिक्ष में ये एक दूसरे की परिक्रमा करते दो सितारे हैं, या फिर धूमकेतु है, या फिर बृहस्पति का नया उपग्रह है, या फिर एक आकाश गंगा है। तो बात करेंगे इस क्वेश्चन के बारे में, तो K I C nine eight three two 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 seven जो है हमारा वो क्या है, अंतरिक्ष में एक दूसरे की परिक्रमा करते दो सितारे हैं, ठीक है। इसलिए आपका सेवेंथ का ऑप्शन नंबर ए यहाँ से सही हो जाएगा। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर एट की। एट में आपसे पूछा है कि पृथ्वी की लगभग कितने प्रतिशत भूमि कृषि योग्य है, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत मतलब बेस्ट क्वेश्चन है। कृषि एग्रीकल्चर से रिलेटेड हर एग्जाम में एक नया क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। दस परसेंट, चालीस प्रतिशत या फिर तीस प्रतिशत या फिर बीस प्रतिशत, ठीक है। आई होप आप सभी को इसका आंसर पता होगा या फिर गैस कर पा रहे होंगे। एट्थ का आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ से सही हो जाएगा। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन की। नाइन आपसे पूछ रहा है कि पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने समय में चक्कर लगाती है, ठीक है। बहुत माइनर से ऐसे डिफरेंस करके आपको ऑप्शन दिए गए हैं दिए गए हैं और अगर आप जरा सा भी इसमें ऐसे दिमाग से आंसर नहीं लगाएंगे तो आपका गलत हो सकता है। तेईस घंटे उनसठ मिनट या फिर कुछ सेकंड, बाईस घंटे सोलह मिनट कुछ सेकंड, चौबीस घंटे छत्तीस मिनट कुछ सेकंड या फिर तेईस घंटे छप्पन मिनट और कुछ सेकंड्स, ठीक है। तो जो पृथ्वी है वो अपने एक्सिस पर कितने समय में चक्कर लगाती है, तो आंसर हमारा होगा तेईस घंटे छप्पन मिनट और कुछ सेकंड। कुछ सेकंड में जो हमारे सेकंड्स होते हैं वो कितने हैं, four point zero nine seconds, ठीक है। एक जो बेसिकली एक घूर्णन जो पृथ्वी करती है वो तेईस घंटे छप्पन minute four point zero nine seconds में करती है। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर टेन की। क्वेश्चन नंबर टेन में आपसे पूछा है कि आकार और बनावट की दृष्टि से पृथ्वी किसके समान है, बुध, यूरेनस या फिर मंगल या फिर शुक्र, ठीक है। चलिए बताइए इसका आंसर क्या होगा। आई होप आप सभी इसका गैस कर पा रहे होंगे आंसर। सोलर सिस्टम या फिर सौर मंडल आपका बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। एक नए क्वेश्चन आपका यहाँ से जरूर फंसना होता है, कोई भी एग्जाम हो आपका, one day exam हो, ssc हो, जिसमें भी बेसिकली आपकी जीएस पूछी जाती है, एक नंबर का क्वेश्चन सोलर सिस्टम से मोस्टली पूछा जाता है, ठीक है। तो बात करेंगे अर्थ की, तो अर्थ को बेसिकली जो शुक्र या फिर वेनस होता है, इसे हम इंग्लिश में वेनस कहते हैं, इसे हम क्या कहते हैं, ट्विन सिस्टर। जो पृथ्वी की जुड़वा बहन होती है वो क्या कहलाती है, शुक्र कहलाती है। और शुक्र जो है हमारा वो सबसे चमकीला ग्रह भी कहा जाता है, ठीक है।
आई होप आप सभी को क्वेश्चन क्लियर होगा। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन की। इलेवन आपसे पूछ रहा है कि सामान्यतः प्रतिवर्ष संसद में कितने सत्र या अधिवेशन होते हैं, ठीक है, एक या फिर दो या फिर तीन या फिर चार। तो ऑब्वियसली आप सभी को पता होना चाहिए कि सामान्यतः प्रतिवर्ष संसद के तीन अधिवेशन या फिर सत्र होते हैं। तो ये कौन-कौन से होते हैं तो मैं आपको बता दूं। पहला होता है बजट अधिवेशन, दूसरा होता है आपका मानसून अधिवेशन, ठीक है, और तीसरा होता है आपका कौन सा, शीतकालीन अधिवेशन, ठीक है। इनका अलग-अलग टाइम पीरियड रहता है, वो भी मैं आप सभी को बता देती हूँ। टाइम पीरियड जो इसका रहता है वो रहता है फेब से मई तक, ठीक है। बज-, जो आपका बजट अधिवेशन रहता है वो फेब से मई तक रहता है, और इसका जो टाइम पीरियड रहता है वो जुलाई से अगस्त तक रहता है, ठीक है। और जो इसका टाइम पीरियड है वो आपका रहता है नवंबर से दिसंबर तक, ठीक है। आई होप आप सभी को क्वेश्चन क्लियर होगा। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। ट्वेल्व में आपसे पूछा है कि शून्यकाल या फिर जीरो आवर कितने बजे शुरू होता है, एक बजे, दस बजे या फिर बारह बजे या फिर दो बजे। तो देखिए बारह बजे शुरू होता है, इसीलिए इसको क्या कहा गया है, जीरो आवर या फिर शून्यकाल कहा गया है, इसलिए आपका ट्वेल्थ का आपका सी नंबर सही हो जाएगा। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। थर्टीन आपसे पूछता है कि बिन वैक्स दो हज़ार अठारह किन देशों के बीच होने वाला संयुक्त अभ्यास है, ठीक है। बात, ऑप्शन में आपका है भारत और वियना, वियतनाम या फिर उत्तरी कोरिया और जापान या फिर भारत और बांग्लादेश या फिर पाकिस्तान और चीन। आई होप आप सभी इसका आंसर गैस कर पा रहे होंगे, ठीक है। किन देशों के बीच होने वाला संयुक्त सैन्य अभ्यास है? देखिए नाम से भी आप कभी कई बार ऐसे, अ, क्या कहते हैं इसको गेस कर सकते हैं। वी से वियतनाम हो जाएगा, I N से इंडिया हो जाएगा। मैं तो ऐसे ही तोड़ के चीज़ें याद कर लेती हूँ, ठीक है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से सही हो जाएगा। विनबैक्स जो है भारत और वियतनाम के बीच होने वाला संयुक्त सैन्य अभ्यास है। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। फोर्टीन आपसे पूछ रहा है कि किल पावर प्रोजेक्ट किसके द्वारा शुरू किया गया है, ठीक है। किल पावर प्रोजेक्ट किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो बेसिकली ये नासा है या फिर इसरो है या फिर यूरोपियन स्पेस एजेंसी है या फिर नन ऑफ दीज है। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि किल पावर प्रोजेक्ट जो है वो आपका नासा ने ऐसे शुरू किया है, ठीक है। और ये होता क्या है तो मैं आप सभी को इसका, इसको एलिब्रेट कर देती हूँ। It is an experimental project, it is an experimental project. थोड़ा सा आप ऐसे मतलब क्या कहते हैं अप्रिसिएट कीजिए या फिर जो भी है इसको आप, it is an experimental product project aimed at producing new nuclear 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 reactors for space travel. ठीक है, थोड़ा सा कॉपरेट करने की कोशिश कीजिए आप सभी। एक्चुअली ये it is an experimental project, ये मतलब बेसिकली एक्सपेरिमेंटल प्रोजेक्ट है। किसके लिए है? तो ये जो न्यू, न्यू न्यूक्लियर रिएक्टर्स होते हैं स्पेस ट्रैवल के लिए, स्पेस में ट्रैवल करने के लिए जो नए न्यूक्लियर रिएक्टर्स होते हैं उनको प्रोड्यूस करने के लिए ये एक एक्सपेरिमेंटल प्रोजेक्ट है, जिसे हम क्या कहते हैं, किल पावर प्रोजेक्ट, जो नासा, नासा के द्वारा शुरू किया गया है। ठीक है, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 15 की। 15 आपसे पूछता है कि वर्ल्ड सोशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? वर्ल्ड बैंक या फिर इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन या फिर आईएमएफ या फिर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। ठीक है, तो जो आपका वर्ल्ड सोशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट है ये आपकी आईएलओ के द्वारा ऐसे प्रकाशित की जाती है। ठीक है, आईएलओ, आईएलओ का फुल फॉर्म आप सभी को पता होना चाहिए, international labour organisation. International labour organisation के साथ साथ आपको इसका हेडक्वार्टर भी पता होना चाहिए, जो कि ये बेसिकली ये छोटे छोटे की पॉइंट्स जो क्वेश्चन से जुड़े होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ठीक है, तो आईएलओ जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है हमारा, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। ठीक है, जिनेवा स्विट्जरलैंड में। ठीक है, आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दोस्तों ये थे हमारे 15 क्वेश्चन आज के। आई होप आप सभी को क्वेश्चंस पसंद आए होंगे। कुछ नए क्वेश्चंस थे, कुछ पुराने क्वेश्चंस थे, इनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको आते होंगे और मे भी आपको कुछ क्वेश्चंस ना आते हों तो वीडियो देखिए और उनको समझिए और उनको याद रखिए। हो सकता है आपके एग्जाम में डायरेक्टली हेल्प कर जाएं, और अगर हेल्प करते हैं तो मुझे बहुत खुशी होगी, मैं खुद को काफ़ी ब्लेस्ड फील करूँगी। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much guys, thank you so much, thank you all, thank you so much. Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप सभी को सेशन पसंद आता है तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। चलिए धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में एक नई एनर्जी, नई एनर्जी के साथ, नई ऊर्जा के साथ और कुछ नए क्वेश्चंस के साथ। शुक्रिया।